वैश्विक महामारी कोरोना के जनते 18 मार्च से शद्धालों के दर्शनार्त बंद हुए श्रष्टी रचियता जगत पिता ब्रह्मा मंदिर के कपाट आखिरकार लगबर 6 महिने के बाद लंबे इंतजार के साथ समवार को आमजिन के लिए खोल दिये गए हैं प्रात्यकाल मंगला आर्थी में ब्रह्मा मंदिर एस्थाई प्रबंद कमेटी के सदश्य पुषकर उपखंड अधिकारी दिलिव सिंग राठोड ने जगत पिता के दर्शन कर विश्व कल्यान की कामना की लगबग 6 माँ बाद मंदिर के खुलने से चारों और खुशी की लहर चा गई अल सुबह से जगत पिता ब्रह्मा के दर्शन करने शद्धालों की कतार नजर आने लगी राज्य सरकार के निर्देशों पर खोले गए मंदिर के अपाट में दर्शनार्थियों के लिए कोविट गाइडलाइन जारी की गई है जिसकी सूचना मंदिर प्रवेश से लेकर मुख्य द्वार टक्ट बैनर और होल्डिंग के मात्पन से की गई है बेरिकेटिंग के माध्यम से दोगज दूरी, मास्क जरूरी, थर्मल स्कैनिंग सहित, हैं सेनेराइजर की विशेश व्यवस्थाओं के बीच शद्धालों को जगत्पिता ब्रह्मा के दर्शन करवाये जा रहे है पुलिस प्रशाशन और मंदिर व्यवस्था आपकों ने सुरक्षा सहीत दमाम कोविट गाइडलाइन की पालना करवाने है तो विशेश माखूल इंतिजामात किये हैं छे महीने के बाद जो भगवान ब्रह्मा जी का मंदिर खोला गया और अधिकारिक तोर पर राजिस्थान में खोला गया क्योंकि भगवान ब्रह्मा जी संसार के सृष्टी करता है जहां से जीवन के चक्र का निर्मान होता है मनुस्य का जीवन चलता है वो सबसे अच्छी बात हुई कि मंदिर देर आए दुरुस्ता आए मंदिर खुला अच्छी बात है सोशल डिस्टेंसिंग के भी नियम पालन होगी ये भी अच्छी बात है और मैं तो अपने भगवान ब्रह्मा जी से एक ही प्रातना करता हूँ कि प्रभू ये दुनिया को रोग मुक्त करो और भारत की देश को भी रोग मुक्त करो क्योंकि मनुस्यों से गल्ती होती है पितामा हम लोगों से गल्ती होई है कि जिसकी आपने हम लोगों को सजा दी ये परमात्मा की लाठी थी या पकबुद्धी से देखो तो ये वगवान की लाठी थी मनुस्तों ने जो गल्ती की उसकी ये सजा थी इससे हम लोग मुक्त हुए हैं और भारत देश रोग मुक्त हो और सारी दुनिया रोग मुक्त हो पर सबसे पहले हमारा भारत देश रोग मुख्त हो। क्योंकि मेरा जन्म भारत का, मेरे कर्म भारत के, मेरा जीवन भारत का और मेरे को मरना भी भारत में। तो सबसे पहले हमारे देश भारत देश का अभय उत्तान हो, सुनिया का अभय उत्तान हो और जो लोग यात्री आ रहे हैं वो निवों का पालन करें किसी प्रकार की कोई आल्तु भाग दोड़ नहीं करें सांती से दर्षन करें भक्त और भगवान की 6 मہिने की दूरी रहे वो दूरी दूर होई है भगवान से ही प्रास्णा की जा सकती और सासन से भी है कि लोगों को कुछ राहत दे यातायात के साधन चालू करें रेल गाड़ियां चलाएं जाएं जो लोग इधर चे उधर आजा सकें और साथ में मनुष्यों को उनके जीवन की जो उनके उतावर सकता हैं वो भी पूरी होती रहें यही हमारी प्रात्ना है बग कि नहीं यही है में अलोग मौत